दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे निरंतर ही आधुनिक एवं सुविधायुक्त तकनीकी का उपयोग कर यात्री सुविधाओं के साथ अधिक से अधिक ट्रैफिक के लिए प्रयासरत है। इस आधुनिक एवं उन्नत तकनीक के अंतर्गत बेहतर परिचालन को सुनिश्चित करने के लिए परंपरागत सिग्नल सिस्टम का अपडेट कर ऑटोमेटिक सिग्नलिंग सिस्टम में परिवर्तित किया जा रहा है।
ऑटो सिग्नलिंग व्यवस्था बिना किसी अतिरिक्त स्टेशनों के निर्माण और रखरखाव के साथ ही ज्यादा से ज्यादा ट्रेन चलाने के लिए प्रमुख जंक्शन स्टेशन के ट्रैफिक को नियंत्रित करने में मदद करता है। ऑटोमेटिक सिग्नल सिस्टम लगने से ट्रेनों को बेवजह कहीं भी खड़ा नहीं होना पड़ेगा। इसके चलते एक ही रूट पर एक के पीछे एक बिना ट्रेन लेट हुए आसानी से चल सकेगी। इसके साथ ही इसके कई लाभ भी है। दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे में nagpur से दुर्ग तक की सेक्शनल स्पीड बढ़ाकर राजधानी रूट के समक्ष 130 किलोमीटर प्रति घंटा की जा चुकी है। ऑटोमेटिक सिग्नल से रेल लाइनों पर ट्रेनों की रफ्तार के साथ ही संख्या भी बढ़ सकेगी। वहीं कहीं भी खड़ी ट्रेन को निकलने के लिए आगे चल रही ट्रेन के अगले स्टेशन तक पहुंचने का भी इंतजार नहीं करना पड़ेगा। स्टेशन यार्ड से ट्रेन के आगे बढ़ते ही ग्रीन सिग्नल मिल जाएगा, यानी एक ब्लॉक सेक्शन में एक के पीछे दूसरी ट्रेन सिग्नल के सहारे ट्रेनें एक दूसरे के पीछे चलती रहेगी। अगर आगे वाले सिग्नल में तकनीकी खामी आती है तो पीछे चल रही ट्रेनों को भी सूचना मिल जाएगी। जो ट्रेन जहां रहेगी वहीं रुक जाएगी। दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे के कलमना से दुर्ग, जयरामनगर बिलासपुर, बिल्हा और बिलासपुर से घुटकू सेक्शन में ऑटो सिग्नलिंग प्रणाली अपनाई जा चुकी है। निकट भविष्य में चांपा से गोवरा रोड, जयरामनगर से अकलतरा एवं बिल्हा से निपनिया तक ऑटो सिग्नलिंग का प्रावधान किया जाएगा। उपलब्ध संस्थानों के आधार पर परंपरागत सिग्नलिंग सिस्टम तथा ट्रेन परिचालन के एब्सोल्यूट ब्लॉक सिस्टम के स्थान पर विभिन्न सेक्शन में ऑटोमेटिक सिग्नल सिस्टम लागू किए जाने का कार्य किया जा रहा है। INBCN NEWS के लिए राजकुमार मोड़ के साथ अक्सा अंसारी की रिपोर्ट।